हर खबर पर रहना चाहते हैं आगे तो डाउनलोड कीजिए ABPLIVE app.
Hyderabad municipal corporation के चुनाव में भाजपा दूसरे नंबर की पार्टी बनी है। इस सफलता से भाजपा काफी गदगद है और अब भाजपा का मिशन है BMC, यानी BMC पर भी कमल खिलाना चाहते हैं। लेकिन क्या ऐसा संभव है और क्या योजना महाराष्ट्र विकास आघाड़ी की है, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ Nawab malik जी हैं। Nawab malik जी, कल Hyderabad म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन के रिजल्ट्स आए और निश्चित तौर पर भाजपा चार नंबर से उनचास नंबर पर पहुंची सीटों के मामले में, तो इसका मतलब है कि सफलता तो मिली है।
नहीं, ठीक है, Hyderabad में TRS की शर्तों पे BJP की सीटें बढ़ी हैं। TRS का ढुलमुल रवैया, समय समय पे BJP के साथ खड़ा रहना, कहीं ना कहीं उसका नुकसान उनको हुआ है। अगर TRS अपनी भूमिका स्पष्ट नहीं करेगी तो कहीं ना कहीं इस तरह से चीज़ें होती रहेंगी। लेकिन Telangana के नतीजों के असर मुंबई शहर में होने वाले हैं। अगर BJP सोच रही है तो हम पूछना चाहते हैं कि साथों साथ जो महाराष्ट्र के नतीजे हैं उसके बारे में कभी सोचा BJP ने? नागपुर जो पिछले सत्तावन साल से उनकी सीट रही, देवेंद्र जी के पिताश्री वो सीट पे जीतते रहे, गडकरी साहब जीतते रहे, वहां पे पढ़े लिखे लोगों ने BJP को नकार दिया। पूना की सीट भी कई दशकों से उनके पास थी, ग्रेजुएट कॉन्स्टिट्यूएंसी है, पूना के लोगों ने BJP को नकार दिया। तो महाराष्ट्र की धरती पे BJP को लोग नकार रहे हैं। और BMC में आज जितनी सीटें हैं, मैं दावा करता हूं कि BJP की आधी भी सीटें नहीं रह जाएगी। गिमिक से राजनीति नहीं होती, जमीन से होती है। और भारतीय जनता पार्टी गिमिक और हवा हवाई की राजनीति करती है, जिसका असर मुंबई में नहीं होगा।
पर एक मनोबल बढ़ जाता है। दक्षिण भारत में जहां आप नहीं थे, नाम मात्र की पार्टी थी, वहां अगर चार सीट से उनचास जीत जाते हो तो एक मनोबल बढ़ जाता है। और मुंबई महानगर पालिका जिसको अब निश्चित तौर पर भाजपा केंद्रित कर रही है, महाराष्ट्र विकास आघाड़ी की नीति क्या रहेगी, रणनीति क्या होगी? साथ में लड़ेंगे, योजना अभी बनाई जाएगी, क्या सोचा है?
संघ, संघ का मुख्यालय जहां वहां हार जाए तो मनोबल गिरता है कि बढ़ता है? हमें लगता है कि इस नतीजे के बाद जो विधायक BJP छोड़ना चाहते हैं उनका मनोबल बढ़ा है कि तीनों पार्टी मिलकर लड़ेगी तो किसी भी सीट पे चाहे कितनी भी BJP मजबूत जा सकता है। आप मनोबल तो बढ़ा है जो भारतीय जनता पार्टी छोड़ना चाहते हैं उनका। आने वाले दिनों में इस तरह की चीजें आप देखेंगे। मैं फिर कहता हूं कि हवा हवाई से राजनीति नहीं चलती, जमीन से चलती है। BJP का गुब्बारा, उसकी हवा धीरे धीरे महाराष्ट्र में निकल रही है। तीनों पार्टी मिलकर लड़ेगी चुनाव और हमें लगता है मुंबई में कुछ भी कहे BJP, सीटें आधे से ज्यादा कम होगी।
पर इतना आसान नहीं है क्योंकि दो सौ सत्ताईस सीटें हैं, तीन बड़ी पार्टियां हैं, मुंबई में उनका जनाधार है और छोटी मोटी पार्टियां भी साथ आएंगी, तो ब-, बड़ा कठिन होगा सीटों का बंटवारा। और क्या ये इतना आसान है लड़ाई? आपको लगती है तीनों साथ में लड़ेंगे? मुंबई महानगर पालिका हर कोई चाहता है कि हमारा मेयर हो।
नहीं, देखिए, शिवसेना का ही मेयर होगा, शिवसेना का मेयर है, मेयर हमारा बने ये हमारा सपना नहीं है। हम गठबंधन के लिए तैयार हैं, जो संकेत Congress से मिल रहे हैं वो भी तैयार हैं। अब कठिन होगा, क्या होगा, मैं पहली बार BJP को सीटें मिली थी, सत्ता था, अपने हिसाब से डिलिमिटेशन करवाया, अपने हिसाब से सारे जो सरकारी तंत्र थे उनका उपयोग किया और अपार्ट पैसे खर्च किए। कहीं ना कहीं इसके कारण कुछ सीटें ज़्यादा उन्हें पहली बार मिली। लेकिन जब चुनाव होगा, जमीन पे जब कार्यकर्ता तीनों पार्टी के उतरेंगे तो हमें लगता है BJP अपनी सीटें बचा नहीं पाएगी।
आप गठबंधन की बात कर रहे हैं, यशोमती ठाकुर ने एक ट्वीट किया है जिसपे उन्होंने कहा है कि हमारे नेता राहुल गांधी को लेकर जो टिप्पणी है वो अच्छी नहीं है, क्योंकि ये गठबंधन धर्म निभाने वाली बात नहीं हुई, और अगर आप स्थिरता चाहते गठबंधन में तो ऐसे बयान हमारे नेता के बारे में ना कहें।
मैंने तो देखा नहीं, लेकिन सोनिया जी स्वयं उद्धव जी से बात करते रहती हैं। मंत्री कौन क्या बोलता है मुझे पता नहीं।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो निश्चित तौर पर भले ही BJP इस बात को लेकर खुश हो कि Hyderabad में उन्हें सफलता मिली है, लेकिन महाराष्ट्र में कहीं ना कहीं उन्हें वो सफलता नहीं मिली जिसकी वो अपेक्षा कर रहे थे। फिलहाल मुंबई महानगर पालिका चुनाव को एक साल का वक्त है, इस दौरान काफी कुछ बदलाव होगा, पर महाराष्ट्र विकास आघाड़ी ये मानती है कि महाराष्ट्र में BJP की दाल नहीं गलने वाली। कैमरामैन आसिफ खान के साथ Mrityunjay Singh, ABP news, Mumbai.
ABP news आपको रखे आगे।